Audio Jungle.
नमस्कार, मैं अक्सा वहीद अंसारी और आप देख रहे हैं INBCN News की खास मुलाकात। तो आज हम फिर से एक बार मौजूद है खास मुलाकात में, जहां हम आज के मुद्दे पे महाराष्ट्र से जुड़े उस सत्ता परिवर्तन मुद्दे पर बात करेंगे। तो आइए इस खास मुलाकात को शुरू करते हैं। महाराष्ट्र की राजनीति में भले ही सत्ता परिवर्तन हुए लंबा समय हो चुका है, पर अब तक इससे जुड़े कई ऐसे मुद्दे हैं जो हल होने बाकी है। इनमें से सबसे बड़ा मामला 16 बागी विधायकों की अयोग्यता का है, जो पिछले 9 महीने से अदालत की सीढ़ियों पर ही खड़ा है। फिलहाल ये मामला एक बार फिर चर्चा में आ गया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जिन 5 न्यायाधीशों की बेंच इस मामले पर सुनवाई कर रही थी, अब उनमें से एक न्यायाधीश का 15 तारीख को रिटायरमेंट है। तो अब क्या होगा इन 16 बागी विधायकों का, इस पर चर्चा करेंगे आज के इस खास मुलाकात में, जिसके साथ चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है कायदे तज्ञ परीक्षित मोहीते जी। तो सबसे पहले सर, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत-बहुत स्वागत है। सबसे पहले मेरा सवाल है आपसे यही कि, अ, मोहिते जी, आप इस पूरे मामले पर एक वकील के नाते इस पूरे मामले को जो सत्ता परिवर्तन, परिवर्तन हुआ, अभी 9 महीनों से ये मामला अब तक, अ, अदालत में अटका हुआ है, क्या देखते हैं इस मामले को एक वकील की नजर से?
पहले तो मैम आपने मुझे आमंत्रित किया स्टूडियो में, इसके लिए धन्यवाद। एज अ एडवोकेट ये जो केस है जो अभी कोर्ट में महाराष्ट्र के सरकार को लेकर जजमेंट जो अभी आने वाला है, इसमें दो मेन पिटीशन है। एक डाली गई है अभी के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे साहब के तरफ से, जिसके अंदर उन्होंने 16 जो विधायक है उनको जो डिस्क्वालिफिकेशन नोटिस भेजा गया था उसको चैलेंज किया हुआ है। और दूसरी डाली है जो इसके पहले के मुख्यमंत्री थे उद्धव ठाकरे साहब, उनके तरफ से, जिसके अंदर उन्होंने गवर्नर के डिसीजंस, उसके बाद में वहाँ के जो स्पीकर्स के डिसीजंस थे और एकनाथ शिंदे जी का जो गवर्नमेंट है उसके फॉर्मेशन को चैलेंज किया। एक बात तो तय है मैम कि डिसीजन जो भी हो, भारत के इतिहास में इन फ्यूचर के लिए ये बहुत डिसिसिव जजमेंट रहेगा कि इसके बाद में ऐसा कोई भी विषय आए जिसके अंदर एमएलएस के डिस्क्वालिफिकेशन की बात हो या गवर्नर्स के पावर्स की बात हो इन रिलेशन टू किस तरीके से ये सब चीज़ देखते हैं, या तीसरी इंपॉर्टेंट बात की पावर्स गवर्नर्स के क्या है, स्पीकर्स के क्या है, इन टर्म्स ऑफ अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है जहाँ पे पार्टीज में स्प्लिट होता है या पार्टी से कुछ विधायक निकल के बाहर जाते हैं या ऐसे कोई मौका आता है, तो ये डिसीजन एक हिस्टोरिक रहेगा।
तीन बेंच का पहले कॉन्स्टिट्यूट हुए थे ये डिसीजन के लिए, पर जो रेबिया जजमेंट था 2016 में आया हुआ, जिसके अंदर एक मुद्दा डिसाइड हुआ था कि जब स्पीकर के ऊपर ही डिस्क्वालिफिकेशन की नोटिस हो तो क्या वो उस समय पे किसी भी एमएलएस को डिस्क्वालिफिकेशन की प्रोसीडिंग्स इनिशिएट कर सकते हैं क्या? वो भी डिसीजन पे इंटरिम क्वेश्चन फॉर्म हुआ कि उसको रिकंसिडर किया जाए। तो इसलिए पांच बेंच का, पांच जजेस का बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, तो वो भी एक मुद्दा है, वो इसके अंदर डिसाइड होगा। और उसके अलावा बाकी जो मुद्दे हैं जो इसके अंदर उठे हैं, जैसे टेंथ शेड्यूल के अंदर पावर्स क्या-क्या है, पार्टी में स्प्लिट हो तो उसके ऊपर क्या परिणाम होगा, उसके बाद में कि क्या गवर्नर किस तरीके से अपने किसी पार्टीज को या एमएलएस को गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए बुला सकते हैं या नहीं, जो इसके अंदर मुद्दे उठे थे, तो ये सब मुद्दों पे एक विस्तृत डिसीजन आएगा और बहुत सारी क्लैरिटी फ्यूचर के लिए सभी को मिलेगी ये जजमेंट से।
मोहीते जी, क्या लगता है 9 महीने हो चुके हैं अब तक इस पूरे परिवर्तन मामले पर जो भी फैसला है उसमें अदालत काफी बचकर जो फैसला बताई जा रही है, तो ये, अ, 16 बागी विधायक का जो मुद्दा है इतने दिनों से न्याय, न्यायालय में अटका हुआ है, तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, क्यों निर्णय में इतना समय लिया जा रहा है?
उसकी सबसे मेन दो वजह है। सबसे पहली कि ये सिर्फ 16 बागी विधायकों को निलंबन का विषय नहीं रहा। इसके अंदर जब इनिशियली पिटीशन डाली गई तो एकनाथ शिंदे जी के कैंप के तरफ से वो नोटिस चैलेंज की गई 16 विधायकों की। उसके बाद में उद्धव ठाकरे जी के गुट के तरफ से भी एक पिटीशन डाली गई, जिसके अंदर उन्होंने बहुत सारे मुद्दे कोर्ट के सामने उस पिटीशन में दाखिल किए, जिसके ऊपर पूरी सुनवाई होना जरूरी था। उसी बीच एक और मुद्दा सामने आया, जिसके अंदर जब बहस हुई वहां हो रही थी सर्वोच्च न्यायालय में, तो एक और मुद्दा सामने आया जो उद्धव ठाकरे गट के वकील अधिवक्ताओं ने रखा कि जो रेबिया जजमेंट 2016 में आया था, जिसके अंदर जो गवर अपना जो असेंबली के स्पीकर्स है वो उनके ऊपर अगर डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग शुरू हो, जो इस मामले में भी हुआ कि उत-, अ, एकनाथ शिंदे जी के जो गुट था उन्होंने पहले ही डिस्क्वालिफिकेशन की प्रोसीडिंग इनिशिएट नोटिस दे दी थी, अ, असेंबली स्पीकर को, तो क्या ऐसे रहते हुए असेंबली स्पीकर्स 16 लोगों को डिस्क्वालिफिकेशन की नोटिस दे सकते या प्रोसीडिंग इनिशिएट कर सकते? ऐसे कई कॉम्प्लेक्स मुद्दे थे इसके अंदर जिसके ऊपर एक सविस्तर बहस जरूरी थी।
और वो की गई। इसीलिए ये डिसीजन में डिले हुआ ताकि फ्यूचर में फिर से ये तकलीफें ना आए और इसमें क्लैरिटी रहे कि सबके रोल्स क्या रहेंगे।
मोहिते जी, आपको क्या लगता है अगर कोर्ट ये फैसला देती है कि विधानसभा अध्यक्ष जो है उनके पास निर्णय चला जाता है, तो ये अध्यक्ष के पास जाएगा नए वाले, या फिर जो पुराने उस समय अध्यक्ष थे ये उनके पास जाएगा? ये किसके पास जाएगा ये निर्णय लेने का अधिकार?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अब जो पुराने स्पीकर जो थे वो तो अब नहीं रहे। अगर कल सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस को लगता भी है तो भी वो मेरे हिसाब से निर्णय तो करंट जो असेंबली स्पीकर है नार्वेकर जी उन्हीं के तरफ जाएगा, क्योंकि ये मुद्दा उठा भी था कोर्ट में और बहस भी छिड़ी थी इस बात पे कि उद्धव ठाकरे का जो वकील वरिष्ठ अधिवक्ता थे उन्होंने मुद्दा भी उठाया था कि स्टेटस को फिर से जो जून महीने में था उसको मेंटेन किया जाए। तब कोर्ट ने भी ये मुद्दा उठाया था कि जब आपके मुख्यमंत्री ने ही रिजाइन कर दिया है तो हम वो स्टेटस को वापस क्या मेंटेन करें। तो इसलिए मुझे तो लगता है कि ये मेरे जितना मुझे ज्ञान है कि ये नए स्पीकर के अगर गया भी तो ये नए स्पीकर के तरफ ही मुद्दा जाएगा।
आपको क्या लगता है अगर ये फैसला जिसके भी पक्ष में जाता है या जिसके विरुद्ध में जाता है तो उससे आगे क्या होगा? मतलब आगे अगर जिनके विरुद्ध में जाता है उनके पास क्या विकल्प होगा और जिनके समर्थन में ये फैसला जाता है तो उनके पास क्या समर्थन होगा, वो आगे क्या महाराष्ट्र की सत्ता में इसका असर देखने को मिलेगा?
देखिए, अभी इस डिसीजन में तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच फॉर्म हो चुका है, ये डिसीजन फाइनल होगा। इसके बाद में तो वो पक्ष, वो एकनाथ शिंदे जी के गट के पक्ष में लगे या वो उद्धव ठाकरे साहब के गट के पक्ष में लगे, ये डिसीजन तो फाइनल होगा। अगर ये निर्णय एकनाथ शिंदे जी के गट के पक्ष में आता है कि 16 विधायकों को निलंबन की जो प्रक्रिया थी वो प्रॉपर नहीं थी, तो भी मुझे लगता है कि महाराष्ट्र की गवर्नमेंट तो स्टेबल है ही। अगर अदरवाइज भी डिसीजन जाता है और 16 लोगों को निलंबन की प्रक्रिया सही ठहराते हुए अगर सुप्रीम कोर्ट ये निर्णय लेता है कि लोग को निलंबित भी किया जाए, तो भी आज के परिस्थिति में एक 164 आज के करंट सरकार के पास में 164 एमएलए का समर्थन है। अगर 16 लोगों को निलंबन करने का निर्णय भी आता है तो भी मुझे लगता है कि गवर्नमेंट तो ये स्टेबल रहेगी, ऐसा दिख रहा है परिस्थिति में।
क्या आपको ऐसा लगता है कि आने वाले समय में क्या उद्धव ठाकरे फिर से एक बार गद्दी पर बैठ सकते हैं, या फिर ये फैसला उस, उनके अगर हक में ना भी आया तो क्या उनके कोई चांसेस हो सकते हैं आपकी नजर में?
देखिए, मैं फिर से वही बता रहा हूँ कि अगर ये डिसीजन उद्धव ठाकरे जी के पक्ष में भी लगता है तो कोर्ट साथ ही साथ ये भी विषय पे चर्चा करेगा कि उनको कितने जुडिशियल पावर्स है इंटरफियर करने के लेजिस्लेटिव असेंबली स्पीकर्स के, गवर्नर्स के पावर में। क्योंकि ये जो होता है ये ultimately it's a prerogative of assembly speaker और नंबर्स का खेल है। अगर नंबर्स ही उद्धव जी के पास नहीं है और वो खुद रिजाइन कर चुके हैं तो मुझे नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट ऐसा डिसीजन देंगे कि वापस उनको रिस्टोर किया जाए, क्योंकि उन्होंने खुद ने रिजाइन किया। हाँ, अगर उद्धव ठाकरे जी खुद रिजाइन नहीं करते तो शायद सिचुएशन कुछ डिफरेंट हो सकती थी।
तो इतने नौ महीनों से अब तक ये मामले पर सुनवाई हुई नहीं है और अब बताया जा रहा है कि पाँच जो बेंच है जजों की, तो उनमें से एक जज रिटायर होने वाले हैं, जिसके चलते इस फैसले को जल्द से जल्द करने की जिम्मेदारी है। तो अब अगर फिर से, फिर एक बार अगर इस फैसले को और आगे बढ़ा दिया जाता है, फैसला नहीं आता है, इस पर सुनवाई को और टाल दिया जाता है और एक जज रिटायर हो जाता है, तो फिर क्या स्थिति होगी, कैसा होगा ये मामला? इस पर फिर से दोबारा सुनवाई की जाएगी नई बेंच की, या फिर कैसा, कैसा होगा उस वक्त स्थिति?
देखिए, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ये फॉर्म करते चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और वो बेंच के सामने सुनवाई अभी हो चुकी है। अगर ऐसी सिचुएशन आती है कि जो जस्टिस साहब है वो अगर रिटायर होने के पहले अगर जजमेंट आ गया तो ठीक, अगर नहीं आता है तो फिर से एक बार कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच रिकॉन्स्टिट्यूट होगा और फिर से उनके सामने सुनवाई होगी, ऐसा मुझे लगता है।
तो फिर इसमें कितना लंबा समय, फिर क्या एक बार जैसे अभी नौ महीनों की अवधि पूरी की गई है, फिर से क्या दूसरा साल भी इसी तरह चला जाएगा?
देखिए, ये तो अभी डिपेंड करता है कि वहाँ पे जजेस के सामने क्या इश्यूज आते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच फिर से फॉर्म होगा कि नहीं। अभी से कोर्ट के मामलों में ऐसी टिप्पणी करना तो मैं तो एग्जैक्ट टाइमिंग तो शायद बता नहीं पाऊँगा, पर हो हाँ ये हो सकता है कि जो प्रोसेस ऑलरेडी हो चुकी है अभी बहुत सारे, अभी इतना समय ना लगे जितना समय पहले इसको लगा। शायद आर्गूमेंट कोर्ट ये डिसीजन ले सकता है या डे टू डे बेसिस पे आर्गूमेंट सुन ले या जल्दी सुनवाई भी दे दे।
क्या लगता है अगर फैसला जल्द ही आ जाता है तो जिस तरह उस वक्त स्थिति थी, महाराष्ट्र की पूरी सत्ता गड़बड़ा गई थी, तो क्या इस बार भी कुछ ऐसा दृश्य देखने को मिल सकता है फैसले पर?
मुझे नहीं लगता कि कॉन्स्टिट्यूशनली या लीगली कोई इफेक्ट पड़ेगा। हाँ, ये बात अलग है कि अगर फैसला एकनाथ शिंदे जी के कैंप के अगेंस्ट में आता है तो उस समय परिस्थिति क्या होगी, ये हम अभी से आकलन लगाना शायद हम हमारे लिए भी पॉसिबल नहीं होगा कि उस समय पॉलिटिकल स्थिति क्या है। हाँ, लीगल स्थिति तो मैं आपको बता चुका हूँ कि numbers are with the government अभी भी है, उनके पास में 164 एमएलए का समर्थन है। अगर अगेंस्ट भी डिसीजन एकनाथ शिंदे जी के जाता है और उस सर्वोच्च न्यायालय अगर ऐसा फैसला देती है कि 16 लोगों को निलंबित किया जाए, फिर भी मुझे लगता है कि गवर्नमेंट मेजॉरिटी में रहेगी तो लीगली और कॉन्स्टिट्यूशनली गवर्नमेंट को कोई धोखा नहीं है। हाँ, पॉलिटिकल सिचुएशन इसके रिपरकशंस क्या हो ये तो अभी से आकलन लगाना यानी हम नहीं बता सकते एग्जैक्टली।
तो ये थी महाराष्ट्र में अभी आने वाले फैसले पर जो लोगों की निगाहें टिकी हुई है कि क्या होगा इन 16 विधायकों का। तो इस पर आने वाले फैसले पर सभी की निगाहें टिकी हुई है और देखना भी दिलचस्प होगा कि क्या फैसला निर्णय जल्द ही आता है या फिर अगर ये रिटायर जज के रिटायरमेंट के बाद उस तरफ चला जाता है तो फिर इस मामले की सुनवाई को कितना वक्त लगेगा और क्या होगा इस पूरे मामले से महाराष्ट्र की सत्ता पर असर। तो इस पर हमने प्रतिक्रिया जानी खुद एक वकील से जो हमारे साथ अभी मौजूद थे, प्रतीक्षित मोहीते जी। तो इनसे हमने इस बार आज की खास मुलाकात में महाराष्ट्र की इस सत्ता के परिवर्तन पे 16 विधायकों के मामलों पर चर्चा की। बाकी अन्य खबरें के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।
Audio Jungle.